इक वंकार सत नाम करता पुरख निर्पो निर्वेर अकाल मूरत अजुनी सैब अंगुर परसाद सोचै सोचना हो वई जे सोची लखवार चुपै चुपना हो वई जे लाए रहां लिवतार पुखेयां पुखना उतरी जे बनना पुरियां पार सहस से आन पां लाख होएं ता एक ना चलै नाल किव सच्यारा होई ए किव कूडै तुटै पाल हुकमर जाई चलना नानक लिख्या नाल किव सच्यारा होई ए किव कूडै तुटै पाल हुकमर जाई चलना नानक लिख्या ना जुगो जुग अटल गुरू तनसाहिब श्री गुरू गरंत्साहिब जीदी पवित्र हजूरीच जुडबैठ के अंबरत्विले गुर्दिवान दियां हाजरियां परदे होए अपने जीवन दियां कडियानों सफला कर रहे हो picture अंबरत्विले देणें तुप्रअंट गुर्बानी दरास्पि नाकिर्त नाप जी ने सतकार जोग पाईसाब पासूं सरवन कीता है उपरंत चल रही लड़ी वार गुरुनानक पाच्छा जीदी असीम रचना जप्ची सहब जीदी कथा विचार अपा राल मिल के पिछले कुई समय तूं सांजी कर रहे हां इस कथा विचार दे वीच गुरु दियां बातां गुरु दा जास गुरु दा दिता होया उपदेश गुरु दी सिख्या देनाल अपां सांज पाण दा यतन कर दे हां लड़ी वार जप्ची सहब जी दी कथा दे वीच पहली पोड़ी दी अरमता आपां कीती है क्योंके गुरु साहिबान ने पहली ता एही मनोर्थ है साड़े जीवन दा के संसार दे वीच आपां सच्यार बनन दे लेई आए हां ते किवें उस सच्यार जीवन प्रापत कर सकदे हां किवें साच तक पहुंच सकदे हां साच देनाल सांज काइम कर सकदे हां साच है प्रमात्मा उस तक पहुंच साड़ी में बन सक दिये कि वे उस विच असी लीनता हसल कर सक दे हां उस दे नाल इकमिक हो सक दे हां एही साड़े जीवन दा मनौरत है तेज प्रशन दा उत्तर भी गुरु साइब सानु बख्षिश कर दे है हुकम रजाई चलना नानक लिखिया नाल जे उस रजा दे मालक अकाल पु लेकन हुकम दी सानु समझ किवें आएगी गुरु साइब केंदे है जाप एही सेंट्रल आइडिया है जप्षिश साइब जीवन दा अधार बन जाए प्रमात्मा दी सिफसला रभी गुना दा गायन गायन कर दियां कर दियां गुना अधार्त जिंदगी ते साच दे विच लीन ता एजाप दा जैसी एक ब्राडर आस्पेक्ट दे विच अर्थ करिये ते एही है बार ले तल ते जपना नहीं जाप साड़े जीवन दा अधार बन जाए तो पहली पोड़ी दी विचार कर दे आसी सोचा है सोचना होई जे सोचीं लख वार इस दुक दी विचार शनान कर लवा तावी मेरे अंदर दी सुचमता निर्मलता पवित्रता नहीं हो सकती बारों तीर्था दे शनान कीते हैं जीवन निर्मल नहीं हो सकता पवित्र नहीं हो सकता ते अब पवित्र जीवन कदी भी सच्यार नहीं बन सकता इसे लड़ीनों अगे तोर दे होया के लिखिया नाद विचारां दी लड़ी आज अरम करन तू पहला आओ साथ गुरु पाथ स्याजी दी बक्षिश की ती फते देनाल सांज पाओ वाह गुरु जी का खलसा वाह गुरु जी की फते गुरु साहब जो दूसरा सिदांत संसार ने दिता जा उना तार्मक आगवा ने दिता जड़े तार्मक दते अचेत ने यह पुजारी वास जिनानों अपन कह सक्तेु हैं पुजारी श्रैणी ने इस किpellान दिता के जे तूसी सचेयार बनना है THE G G जीवन दे विच सच अपनाउना चांदे हो सचदी विच लिचा लिनता हासल करन जांदे हो ता एस बतारन कर लो क्योंकि ज़żej साचदी गाल करते हैंै ते इस देवीछ कोई दोरावा नहीं के साचदी प्राप्टी ताँ हो सगतियाई, सच्चारा मनुंख ताँक्या जा सगता है जो हुस्ने अंदर शांती होए अंदर सहज होए जिसनों असी आत्म का डोलता सहज अवस्था परंपद अवस्था तुरिया अवस्था भी कह सक देयां ए अवस्था जे मनुख दे अंदर आ जाए टिकाउस दे जीवन दे भी चाँ जाए वो सच्यार बनन दा एक मारग है ते दूज्या ने इस दान दिता के जे तुसी अंदर दी शांती चांदे हो ता फिर बारू चुप ता आरन कर लो बोत काट बोलो मौन ता आरन कर लो एक तार समादी लगा के रखो ते तो अड़े अंदर भी शांती आएगी जिऊ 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 तुसी ये अब यास करोगे तो अड़े अंदर शा तो जाएगा ते तुसी साच दे विच लीनता हसल करोगे तुसी सच्यार मनुख बन जाओगे लेकर गुरू साइब कहने नहीं मैं इस विचार ताहरा देनाल सहमत नहीं ते कहने चुप ना हो वही जे लाए रहां लिवतार कहने जे बारूं मैं चुप हो जावां बिल्कुल बोलाईना मोन ताहरलवां एक ताहर समादी लगा के बैठ जावां तावी मेरे अंदर दी शांती नहीं हो सगदी मेरा मन शांत नहीं हो सगदा पाव ओ सहज ओ आतम का डौलता ओ टिका जीवन दे विच नहीं आ सगदा इस तरीके देनाल सच्यारा नहीं बनेया जा सगदा बारू चुप्रेंड देनाल अंदर दी शांती नहीं हो सकती। क्योंकि गुर्णानग पाच्छा जी दू संसार दे भी चाउंदे एते एक तरम दी परबाशा ऐसी देंदे है जो साचते अधारत है। एको तरम दीड़ा साच कोई गुर्मत पूरा जुग जुग सोई जिवें अपा गुरु अर्चन पाच्छा जी दे पावन बचन भी पड़ देयां। सर्ब तरम में स्रेश्ट तरम हर को नाम जाप निर्मल करम। उथे भी जाप है। प्धान के लिए पर्माथमादा नाम में जापनाओ ते नाम जपदें जपदें अपने करमा नूँ निर्मल तरम करम। जरुग सरु युग। ते जिनने चुत्राइयां ते चलाकी अपनाईयां जिस दा जिकर गुरु साहब इसे पोड़ी दे विच करनगे सहसे आन पान लाख होएं ता एक ना चला है नाल ऐसी पुजारी श्रेणी जिनने तार्मक तलते लोगानू पंबल पूसे विच पाया परमादे विच पाया उन तार्न करते हो तो आड़े अंदर दी शांती आएगी लेकन गुरु साहब ने क्या के साच्टे अदा अर्ट जिन्दगी जून दे लए साच्च्टा पैंड़ना साच्टा खाना साच्च्टा अदा अधरत जिन्दगी बन जाए उस दे लए नाम दे नाल जूड़ना तुसी जिमें अ यह बारली किरिया सी जड़ी तीरथान दी गलापां विचार कीती है। तीर्था दा श्नान भी श्रीर दी बार लिक रहे हैं तीर्था दा श्नान कर दे रही हैं श्रीर साड़ा तान साड़ा साफ हो सगदा है मान दी निर्मलता दे नाल बार ले तीर्था दे श्नान दा कोई संबंद नहीं है उन्हों अंदर अंतर गत तीर्थ मालना हो अंदर ले तीर्थ उपर इश्णान करना पहना है नाम तीर्थ इसे तरह असी बेख देया के बार लिए श्रीरिक क्रियामा एक बहुत सारीयां कर देयां सी कहीं लोग की चलिया रख देंदे जिन्हों आपके देना चलिया रख्या हुए चाली दिन करू नंगे पैरी चलना आम तुसी ब प्रणा ले तो जदो कोई पूरे चाली दिन गुर्द्वारे आऊंदा है नंगे पैरी करूं चलके ति फिर चाली दिन पूरे हो जानदे है ते यह थे अपा अर्दास भी करहां दे हैं पाएसाब अर्दास भी कर देंदे और इन ए नहीं सानों पता लगदा कहीं बार के इ से तार्मकस थान तर दे घयां थींगे कि संकट तीविच सारे सुचेयत नहीं हो दे na लेंदे यहां जड़ अचे हujemy कि एक सिदात बन जानता है लोग की अपनावना शुरू कर देंदे हैं कैई लोग की असी गोल गुजराल विखे रहें देसी ते गोल गुजराल तू छटी पाच्छा टाली साब जड़ा गुर्दवारा साहब है मेरे ख्याल है तिन चार पांच किलो मेटर है उत्थों लोग की स द्सुप टारन कर लेए बंदा मोण पारन कर लवे बोले इना किसे नाल ते उस दे अंदर शॉनती आएगी हुली हुली तो उस्स चीयारा बन जाएगा तो गुरू साहद का ये खेड ते अंदर दी है बारू मुँ बंद कर लिए ऐसी किसे दिनाल बोलिये ही ना उस तरीके दिनाल साड़ा मन शांत नहीं हो सगदा क्योंके खेड शांती दी मन दिनाल जुड़ी होई है अंदर दिनाल जुड़ी होई है कब हूँ जीडा उब चड़त है कब हूँ वी तलते, कोई रुटबा मिल जाए, कुरसी मिल जाए, परवार बड़ा हो जाए, माया मिल जाए, पदार्थ मिल जाए, मकान बड़ा हो जाए, गड़ी हो जाए, फिर की करता है, अकाश वाल उड़ारिया मारना शुरू करन दा, बड़ा कुशी दे विच, चाओ विच, मैं बोत कुझ प्रापद कर ले आएं, ते फिर तरती ते नहीं चलादा, बैठदा नहीं तरती ते, पिंच्छल आगे, दिन्हों है कोई नुकसान ओजाए, कोई तानपदार चले जान, बिजनस दे विच कोई नुकसान हो जाए कारदा कोई जी चला जाए प्रवार्द वीच होर किसे तरह नुकसान दुनिया भी तलते वापर जाए ते फिर एकदम टेटेरी हो जानदा केंदे मन दी खेड है उन्जे बारू बंदा चुप तार्न कर लवे ते ए मन शात नहीं हो सदा क्योंके अंदर फुरने साड़े चल दे रहें दे हैं ए विचारां दा संकल्प है ए संकल्प एक समू है मन जिस तरह दे विचार इनू मिल दे रहें दे उससे तरह दी इस दी बि बारू बंदा चुप तार्न कर लवे मोन तार्न कर लवे बिल्कुल बोले ही ना किसे नालते गुरु साहिप कहें दे ए मन दी शांती प्रापत करन दा वसीला तरीका नहीं है इस तरह सचयार नहीं बने जा सकता उन्दूजया ने जेड़ी ये विचार दिती उसने मोन तार चाड़ दिता परवार दियां जिमवारियां चाड़ दितीयां ते जंगला दे विचले गे जिवे आपां जोगियां ते सिदा दी गाल अगे भी चलके आएगी उन्हाने कार परवार चाड़ दिता पो गोड़े होगे संसार के जिमवारियां तूं बैसानू संसार दे ते पगोड़े हो गए इस तरह केहां ने इत्थे ही गुफामा बुनाना शुरू कर दिती हैं भी अबान इलाकें दे विच या कहीं मौन तारी ऐसे पैदा हो गए जिना ने बंद कमरे बीच बैठ जाना कहीं कहीं दिन बैठ जाना किसे दिना गल्बात नहीं करने साड़े भी अपां देख देख देखें कि साड़े समाई दे बीच भी इस तरह दे लोकां दा काटा नहीं है अपां भी कुछ खास दिन मित के जड़ी में चलिये दी गाले कीती है ते कहीं गुफावां में बढ़ जान दे हैं भै नहीं ए चलिया काट रहे है जी इपक्ती कर नाम जप रहे है ते उन्हादी मानता भी बड़ी हो जान दी है कि नहीं जी किसे नहीं बोल देनी बड़े पहुंचे ओए साथ संत ने उन इस तरह दी अपां देख देए हैं कि कहीं वारी ऐसा होंदा है कि लोकी ना को लूँ ना पुछा पुछन भी चले जान दे है मेरे क बच्चा पैदा होना चाहिए जी मेरे कार उलाद नहीं है लोकी पुछा पुछन चले जान दे ऐसे मोन तारी साध्या को लूँ तो लोकी की कर दे जदू जान दे उन्हां दे कोल कैसे कहीं ऐसे मोन तारी ने बांद कमरे वीच बैठे हो ने नाल उनने कापी ते पैन रख् कुछ मोन तारी बोलदा नी सी है उस लेड दे उपर लिख लेना या पैन दे नाल कापी दे उपर लिखके दस दसी इस तूप आव है कि उस सून रहे है बोल नी रहा बारू लेकर उस दे मान दे फुरने चल रहे नहीं किसे ने को प्रशन किता है जी मेरे कार दे वीचे पर नहीं आ सकती शांती तरीका नहीं है डू साथा आसा कि व्हार्द है इस दियुद्रारन भी देती बरू नानंग पाच्छा जी मोन ज़गोगता किूं जागा गुर भिन सूता कैंदे मोन वागुता विाटा कैंदेo कुराएप ओप है करा ने लेकर जीवन दे पतर्डीक पिर पच्चता तो गीज़ चुश्च ओचि की सबसेऀ सास्पफ पेटे सोख पाए हर का नाम मान वसाय। करना था एसी सच्छाई दे लई, शान्ती दे लई, सच्छारा बन दे लई, साधगरुदेनाल मिलाप करदा, साधगरु दे शर्म दे वी चाहं जान दा, साधगरु हOOग पेटे सो खपाए, ओ आत्मक सुख प्रापत कर सगदा है ओ शांती प्रापत कर सगदा है ओ सच्यार वाली अवस्था ते जा सगदा है उस अवस्था नू मान सगदा है जड़ा साथ गुरू दी शर्ण दे विचा जाए साथ गुरू दे नाल मिलाब करे हरका नाम मान वसाए ते साथ गुरु दी शर्म दे विच रहके तान गुरु गंसाइब जिदी ताबिया बैठ जाए ते परमातमा दा नाम जपदा रे मान दे विच वसाल लवे नाम नू रबी गुना नू जीवन नू शिंगा अर लवे ते इस तरह उस दे मान दे अंदर होली होली शान्ती आएगी ए तरीका सी लेकन गुरु साहब कहने ने बोला ना ही होई बैठा मोनी कहने बोला ना ही होई बैठा मोनी मोनी होई बैठा इकांती हिर्दे कलपन गंठा मोन ता रहन किता है बोल दा नहीं किसे नाल लेकन हिर्दे दे वीच कलपना चल रही है, गंठा दो कहने रे गंड़नू, और कलपना रूपी गंड़ जेड़ी ने कलपना अंदर चल रही है, फुरने उठ रहे ने, मोनी होई बैठा इकांती, हिर्दे कलपन गंठा, केंदे, ए तरीका कार अंदर दी शानती दा नहीं सी, लेकन ए अपना लिया, उन गुरु साहिब केंदे, यह सानुएक सेद बक्षिश कर दे, के अंदर दी शानती दा तरीका नाम है केवल, जे आसी नाम दे नाल जुड़ जाईए, नाम साड़े जीवन दा अधार बन जाए, ते फिर ही मन शानत हो सकता है, क्योंकि असी जदू इस अशानती दी गाल कर दे हैं, मन दी पटकना दी गाल कर दे हैं, ते ए साड़े अंदर दी ही खेड है, मन अशानत जड़ है ना, अपाँ पहला भी यह विचार कीती सी, कि परमात्मा ने विशे जिनन हो अपाँ कहन दे हैं, जिड़े काम, करोद, लोब, मो, अहंकार ने, साड़े अंदर इन बिल्ट ने, ते साड़े अंदर गुन भी पेह होएं ने, सबर है, संतोख है, दया है, तरम है, तीरज है, निमर्ता है, हलीमी है, बहुत गुन ने, एसे तरहां विशे भी बड़े ने, ए साड़े अं दो पक्षी अशांती अंदर भी ते बारूं भी मान दी शांती या अशांती दो में पक्षी है बारूं भी ते अंदरूं भी अंदर भी ओ इन बिल्टने विशे ते जदू जो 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 रेने ओ जोर पाना शुरू कर देंदे है गुन दबे रहा जांदे है तो बस जीवन दी खुवारी होना शुरू हो जांदी मान एक अशांती पठकना इस देविच टिकाह खत्म हो जांदा है ऐसे तरह जदू संगत मारी हो दी है क्योंकि विचारा दा सुमू है जिस संगत कि यहाँ संगत कर देने कि हार भेन ऑन दी संगत दे विच रहिए जित्थों सानूँ चंगे वीचार मिलन नाम दी वीचार मिले रभी गुना दी वीचार मिले जदू भी तुसी मारी संगत करोंगे तो आड़ा मन पटना देविच पैना शुरू हो जाएबा होली होली मारी संगत गुरु norte इस मारी संगत वीध बैठ दिया मन शांती वाले पासे जानदा चंगी संगत वाले पासे बैठा बैठा गे ते मन शांती वाले पासे आएगा आई मान मेरों बसना आएं केजे मेरा मान बसने विच नहीं है निस्वासुर विख्यन को तावत एंधिन रात केने पासे विशही पदार थां वाले पासे जा रहे हैं जड़ा इस दी अशांती दा कारण बन रहे हैं निश्बासुर बिख्यन को तावत कहभी द्रोग कूंताई मद माया कैप पे उबावरू सूजत नहां कच ग्याना काट ही पीतर बस्त निरंजन तांको मरमना जाना केंदे अंदर ओ परमात्मा जिड़ा माया तू निरलेप है जिड़ा निर्मल परमात्मा अंदर बस रहा हो लेकर उस दी इसनो कोई सूज नहीं उस दे नाल ए डूंगी सांज पांदाए नहीं मद माया कैप पे उबावरू सूजत नहां कच ग्याना परमात्मा दे नाल जिड़ा अंदर वासरे है उस दे नाल डूंगी सांज किमें काइम करनी है उस दी कोई इसनो सूजी नहीं नही वस्ता बनी होई है लेकन तरीका कार भी दस दे फिर शांती दा मन दे टिका दा जब ही शर्ण साद की आए हो कि जदू एक गुरू दी शर्ण दे विचे आ गया है जब ही शर्ण साद की आए हो ते फिर की होंदा है होली होली जदो गुरु दी शर्म देभी चाह जान दा है तो इसने अंदर टिका जान दा है इस दो गुरु सاحथ गुरु तेग भादर पाच्चह जिए एक होर शब्द यांदर भी झिकर कर दे कहां दो टिका जीका के में आएगा साड़े जीवनद गया माई मैं तन पायो हर नाम, किड़ा तन प्रापत कीता, नाम, जदु नाम रूपी तन प्रापत कीता ना, ते मेरे जीवन दे विच की आया, टिका आ गया, माई मैं तन पायो हर नाम, मन मेरो तावन ते छुटे ओ, कर बैठो विश्राम, उन इसी तावनी खत्म हो गई, ये उन माननु मारांगे थे माननू मारंटु पर आब आब है माननू वास्त विच कर ला न जदुँग कोई फुरना उठे तेне गुरुदी गल चेते आ जाये ते ओ फुरुणा दबया जानदा बैठ जानदा है ते चंगा फुर्ना आजान दा फुर्ने उठते रेंगे माड़े ते चंगे माड़े फुर्ने आनू वास्दविच करन्दे लेइ गुरू दी शर्णद विच आउना जिरूरी है मन मराय ता आत मर जाए भीन मान मुए कैसे हर पाए प्रमाहत्मा दी प्राप ती जड़ तक माननू वास्ट विच नी करदा किमें हो सकती है ते फिर गुर्व साइब केंदे मान शब्द मराया दारू जाना कोई माननू वास्ट करन दे लई शब्द नाल जोड़ना पेगा अपा एक शब्द अक्सर ना जदू कोई प्रानी चड़ाई कर जानता है ते अं पास शब्द गुर्व साइब ने नहीं उचारन की तब किसे खासमों के लिए टुका दी लेकन कुछ शब्द अपना सोच दे हैं कि जीवन मनोरत नाल टूक दे है ते अपना पढ़ दे हैं उन्हां अक्सरा सी ये शब्द पढ़ दे हैं और शब्द उस दे नाल मिर्तक दे नाल संबंद नहीं है पगतकबीर साइब जी दा बाबा बोलते ते कहां गए देही के संग रहते सुर्थ माएं जो निर्ते करते कथा बारता कहते असी सोच दे हैं के नहीं हुने ते बंदा साड़े नाल बैठा सी खासदा खेड़दा सी उन्हें इस दी मौत होगी ऐस अर्थिस्तरा करते हैं लेकर नहीं ओ जीवन दी तबदीली दा जिकर करते हैं पहला अंदर फुर्णे उठने सान मायक फुर्णे मन अशांत सी मन टिकाव इच ने सी मन सैद विच ने सी पटकना विच प्या होया सी बाबा बोलते ते कहां गए देही के संग रहते कहां दे ओ बोल बुला रहे हुन किते गे पाई तेरे जिड़े हर वेले शरीर दियां गलां कर दे संग खान पीन पैनन दियां गलां कर दे संग रंगरलिया मानन दियां गलां कर दे संग सुर्त माय जो निर्टे करते संग वाशनावा उन किते गी यां कथा बारता कहते हर वेले बस क कोई ना कोई तरु पठकना वालियां गलां तेरे अंदर ओ खड़ियां कर दिया सी ओ किते गया हो मान तो फिर पगतकबीर साहब कहां देने गगन नगर एक बूंद ना बर्क है नाद कहां जो समाना पार ब्रह्म परमे शर्मादो परम हांस ले सिदाना जुड़ गया जदू परमात्मा देना केंदें गगन नगर एस सुर्ट सी ना जिते जिते पहले वाशनावा जोर पा रही हैं सन माड़े ख्याल माड़े विचार तो फिर मान दिया शांती तो हुन की है केंदे हुन एक वी ओ माएक फुरना जिड़ा पठकना दा कार्न बनदा सी ओ खत्म हो गया गगन नगर एक भूंद ना बर्क है नाद कहां जो समाना पार ब्रम परमेशर मादो है पाई उस परमात्मा ने परमहंस ले सिदाना ओ सारी वाशना माँ खत्म कर देती हैं ओ फुरने ही मिटा देते हैं इस तरीके देनाल गुरु साहब सानुए सेथ बक्षिश कर दे है के जे बंदा नाम देनाल जुड़ जाये ते ता अंदर दी शान्ती आ सकती है बारू मोन तारन कर लेए ते उस ता अंदर दी शान्ती देनाल कोई लेना देना नहीं कोई संबांद नहीं अंदर दी शान्ती नहीं आ सकता बोलना साड़े लिए जरूरी है जे आप आप बोला आगे नहीं ते विचारां दा आधान परदान किवें होएगा जे पाईसाब तो अड़े सामने कुछ समा पहला किर्टन कार रहे सन साज खोल के बैठ जान बोलनी ना गुरु साहब ने ता सानू क्या ना भाई नित उठ गावो प्रभ की बाणी प्रभ बाणी शब्द सुपा ते गावना के में है बोलांगे ता ही का सकांगे चुप रहा के ते नहीं गाया जा सकता के मोन ता रन कर लिए ते किर्टन पाईसाब बैठ जान ते साज लेके साज खोल के बैठ जान बोलनी ना कुछ ते सानू रास के में आगा जिए जिए पाईसाब किर्टन कर दे है बा आगी किर्तन साहिब जब उख करदे ना किर्तन ते फिर वाए गरु दिटू नहीं नाल गांदे है हलाँके ओ जदो शब्द चल रहे हो वे ते कहीं वरी विचकार आसी शुरू कर दें दें वाए गरु नहीं शब्द साड़ा समापत हो जाए ते फिर आपां वाए गरु कर सक हुए गा एक बच्चे ता जनम में हुए ते विद्वान लो की या स्याने लो की या डाकटर भी एगा लकैन दिया है कि बच्चा नव जनम बच्चा हुए उन्होंती जिस्य किसे कमरे दे बच्छा थै है, अक्सर आज़ी वे्खते है के कहीं कि दिर्वाजा बंद कर दे हैं जा खोल दे हैं तो खुशको जान दे हैं ना कबजे तो खुशको जान दे हैं ना कबजे तो खुशको जान दे हैं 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 बोल देया है और बोल के सुनदा है जदू बोल देया है और उन्हों देखता है और सुनदा है ते फिर ओही कुछ बोलना शुरू कर देंदा है पहले तोतलिया वा जुबान दे विच बोल दा होली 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 फिर ओ बोलना शुरू कर देंदा है पाफ के जदू असी कुछ सुन दियां सन उना दे अंदर वस्दा सी ते फिर ओही कुछ उना दे उना दी जुबान ते आंदा सी साड़े बोल बुलारे विच ओ कुछ आ जान दा जैसी मान करके सुन लेए इसलिए बोलना बड़ा जरूरी है कहीं वारी तुसी वेखो बच्चे आज कल जदू बड परसंटेज दा ब्राप प्रशर है माता-पिता भी बड़े प्रशर पांदे है ते कंपिटिशन भी बड़ा है बार ते बच्चा जदू कहीं वारी सोचता है कि नहीं मेरे 95 मर्स परसंड मार्क्स मैं सोचता कि आने चाहे देने मैं जिससा अबदी त्यारी किती दिया मेरे इतने परसंड मार्क्स होने चाहे दिया लेकर जदू कि दे रिजल्ट आ जाना है अगर उतने ओव मार्क्स ना ला सके बच्चा सेंसिटिव होवे ओ कि की कर दा है जदू अपना अंदर दा जदू उसनों एक दुख हो जाना है भाई नहीं मैं मैंत बड़ी कीती सी मेरे 95 प परसंड मार्क्स आने चाहे दे संड में ते 80 परसंड दे चला गया मैं 70 परसंड दे चला गया करूं वह कहीं वरी जदू प्रशन पैंदा बचा अपना दुख दा इजहार किसे होर दे नाल नी करदा अपने किसे साथी नाल नी करदा माता पिता वालू पहला ही प्रशन हों आदे हैं किसे अपने दोस में ते देनाल परिशानी शेयर करांगे दुख थोड़ा जा हलका हो जाना है और खुशी देविच भी तुसी किसे देनाल बैठो उठो ते खुशी दुगनी हो जानदी है लेकर जदो को बंदा दुखी होंदा है अंदरू को तरफ होंदी है जब दूबंदा रात नों सुदा है और पासे परत्ता रहेगा पूरी रात उन्हों नीद नहीं आएगी क्योंकि अंदर शांती नहीं मन जड़ा है उससे अंदर टिकानी आया बोल नहीं रहा उनके बैठते लेटा होए लेटे होए नाल उससे कोई लेटे होए पती पतनी दौनों लेटे ने बैठते लेकर मर्द दे को अंदर कोई परिशानी है या पतनी दे अंदर कोई परिशानी है और रात नों सो देख दी है बढ़ी मेरा पती सुटा होए शीकांट शेर उस दिनाल शेर नहीं कर पारी चुप है बिल्कुल अंदर या अंदर दुख खा रहे λेकर ऊप परिशानी उसला दुख दा कारण बनेगी क्यों कि चुपते तारन कीता हुए बैड़ते लेटे हाते हुआ बंदा बोलनी रहे आ किस दिनाल लेकर अंदर माना शांत है लेकर दिन हम किस दिनाल अपना दुख खेर करदा परिशानी शेर करदा है तो फिर कि उसला मन थोड़ा हलका हो जाना है इसलिए गुरु साहिब कहें दे आसी संसार दे भी चाहे हैं कोई मौन तार्ण वस्ते नहीं आए लेकन दुखान तैसा डा कि आज गुरु बाबे ने देखिया थी भै तुसी मौन नहीं तार्ण करना जब लग दुनिया रही है नानक किछ सुनिया है किछ कही है गुरु साहिब ते चोरां को लगे है ठगां को लगे है ओ धैंत बिर्ती वालें को लगे है ते जे उना देनाल गलबात ही ना कर दे जे उना देनाल विचार बटांदरा ही ना कर दे जे बानी दी गाल ही उना नुना दस दे ते ए साड़े तिन करोड सिख जड़े उना ने अपने समय दे अंदर पैदा कर देते बना देते ओ कि में बनने सन विचारां दा अधान परदान देना ते जू जू उना ने शबद दी गाल नाम दी गाल बानी दी गाल लोकानों दसी ते फिर उना दे अंदर भी शांती आई सहज आया टिकाँ आया ते जीवन बदल दा गया इसलिए गुरु साहिब केंदे है के बारु बंदा चुपतार न कर लवे अंदर दी शांती कदी नहीं आ सकती जिड़ा विचार तुसी दे रहे होना समाज दे लोकान उना आगवानों दस्या जिड़े अखोती तार मकागुसन पुजारी श्रेणी उनने का जिड़ा सिदान तुसी जड़ी विचार तारा तुसी समाज नू दे रहे हो के बारू चुप तारन कर लबो ते अंदर दी शांती आ जाएगी केंदे तो आड़ी इस विचार देनाल में कताई सहमत नहीं क्योंकि जड़ू आसी संसार दे विचाया कुछ बोलन दे लिए आया कुछ कहन दे लिए आया कुछ गल सुनन दे लिए आया अगला बोलेगा तहां असी सुनागे असी बोलागे तहां अगला सुनेगा लेकन दुखांत सा डाकिया है कैसा दुखांत हो गया असी क्या भाबे या जो गल तू कही है असी तेरी गल नो नकार दें असी नहीं मनना तेरी गल नो असी की किता है मैं किर्टन दी गाल मिसाल तो अड़नल किती ना साजी एसे तरह आपां बैठ देयां अखंड पाठ कर देयां सैज पाठ कर देयां बानी पढ़ देयां साड़े तक कोई बानी दी गाल पोंच दिये ते साड़े बाबे ऐसे पैदा होगे मौन ता हरी बाबे जिना ने मूँ देयो अपर पटियां बनी है शुरू करतीया तूसी सोसल मीडिया देयो देयो एक़ो कितार से वीच बैठे वे पजाब है सोसो बंदे ते मोन अखंड पाठ शुरू कर देते मोन अखंड पाठ उन पा अंदर दी शांती नहीं हो सकती, आसी तरीका कार भी, आसी भी ये लोकानू दसे है, के नहीं, उन बोलना नहीं कुछ, मुदे पटी बन लेनी है, कर दे जाना, बस ऐस तरह बानी पड़नी, जैसी बानी पड़ांगे नहीं, दुझे तक बानी दा और रास जाएगा किमें, किम गुरु साहिब ने जड़ी गल में पहला मी किया है, उठत, बैठत, सोवत, त्याईया, मार्ग, चलत, हरे, हर गाईया, गा, बोल भाई, बोल, बोल, बोल सो तर्मीडेया, मौन कत तारी राम, भाई तो अपने आपनो तर्मीया खोंदा है, तो मौन तार के बैठा हुए है, इस तरह तो कहने अंदर शांती आएगी, सच्यार बनेगा, नहीं बन सकता, हाँ, गुरु साहिब कहने एक त्यान रखना जरूर है, मौन तारना है, लेकर किते, जिते किते मौन दे अंदर ऐसा फुरना उठ जाए, किने में इस दा नुकसान के में करना है, इनुक गाला के म नहीं है, फिर नहीं बोलना, जि मैं बाबा फरीद साहब कहने एसान, बोल बुला रहा, जदू इस तरह नहीं सोच अंदर पैदा हो जाए, ते फिर उत्थे मौन तारना जरूरी है, किते एक फिका, एक फिका ना गलाए, सब नामे सचातनी, हियाओ ना कहीं ठाए, मानक सब अमोल बे, कहने फिका ना बोली, जदू कि इए फिका बोलन दी तेरे हंदर सोच होए ना, ते कहने उस वक्त मोन तार लए, उस वक्त नहीं बोलना, एक फिका ना गलाए, सब नामे सचातनी, फिका बोल बुला रहा जड़ा है ना, ओनी बोलना सी, उत्थे चुप्रेन दी क प्रेज करनी फिर प्रेज करनी फिर चुप रहे ना फिर काट बोलना जरूरी है माला ख्याल जदू मान दें अंदर पैदा हो जाए जदू माला ख्याल होए ना तो बंदा किसे नो गाला मी करना शुरू करना फिर किसे बस्ती वीच रह रहे है मनले वीच रह रहे है अपने ग आत्मा बस रहे हैं उसी जोज सब दे अंदर बस रही है ते गुरु साहब कहने है बोल बुलारा इस तरह दा रखिए कि जिस दे नाल इज़त मिले बोलना भी अगर है ते एत्यान रखना है कि बोल बुलारा किस तरह दा होगे मौन नी तारन करना मौन उते तारन करना जिते फ बोलना भी है अगर बाबा बोलीय पत होई उतम से दर उतम कहीं है नीच करम बहरोई यह पहेंदे ल्व बोल बोलारा भुत। जिस दिन आलसानू इजद मान मिले लगत बोल बोलारा भुत वद्याई बहुत अच्छा बोलताैं बड़ा निमरता दा बोल बुला रहा है इस दा सुबा बड़ा चंग है बड़े मिठे बोल बोल दा क्योंके मिठ बोल रा जी हर सजण स्वामी मोरा हाँ सम्मल ठकी जी ओ कदे ना बोल रहा है कोड़ा उते कोड़ा बोलना जान दा है नी असी कोड़े बोल क्यों बोली है इसलिए गुरु साहिब ने सानुए सेथ बक्षिश कीती है के जे असी मान दी शांती चाउंदे हैं जेड़ा सच्यार बनन दा एक सबतु वद्या ते बड़ा वसीला है अंदर दा टिका अंदर आत्मक पदते उचता जिन्रों परमपद सहیज अवस्था तुरिय अवस्था भी क्या जान दा है इस तरह नी अवस्था ऑसी अगर अपने अंदर पैदा कर देयां ताह सच्यार बन सकांगे ते उस तरह नी अवस्था पैदा करन दे लिए बारू चुपरेना जरूरी नहीं है बारू बोल बुलारा अपना फिकाना रखिए चंगा रखिए मिठा बोल बुलारा रखिए लेकन विचारां दा धान परदान करन दे लई मान दी शांती नू लियाउन दे लई नाम दा रास चाईद है बाणी दा रास चाईद है नाम अंदर साड़े अंदर वस जाए हर वेले आसी चंगी संगत करिए उना दी संगत करिए जिना तू सानू चंगे विचार मिलन चंगियां गलना सुनन नू मिलन ओ चंगियां गलना जानू साड़े अंदर वसन गियां चंगे विचार साड़े अं ते असी सच्यार वले उस मारग ते समझो तुरना सी शुरू कर देता है ए गुरु साहिब ने आज दे इस लिड़ी तुक विचारी असी चुपए चुपना हो वही जे लाए रहां लिवतार लेकन इस पोड़ी दा मुख पावे चल रहे है जब सेंट्रल आइडियास मुची बानी दा ते किब सच्यारा होई है किब कुड़ है तु टैपाल हुकम रजाई चलना नानक लिख्या नाल ते इथे भी जदू आसी एटू कामांगे के हुकम दे भी अदीन अपने आपनों कर लाँगे बारू मौन ता आरना च्छाड के हुकम दे अदीन कर लाँगे हुकम इस बानी दे अंदर अदुती विचार तारा गुरु सहब ने सानुबक्षिश कीती है क्योंकि जप्ची साहब जी दी विचार जडी है ओ बहुत सारे विदूंगा ने इस ता ठीका कीता है मैं पहला में विचार तो आड़े सानुमुख रखी है जप्ची सहब जी दी चीज बन्दा कोई नेवी मात वाला बन्दा या अपनी तुछ बुद्धी अनुसारी यासी कुछ अर्थ कुछ विचारा तो आड़े सानमुक रख सकते हैं पर ओ डूंगाई ओ उची विचार तारा जिस तालते बैठ के गुरु साहब ने रचना कीती है अपां हो सकता है तो आड़े सानमुक ना रख सकीए पर तुछ बुद्धी अनुसारी जो ए विचार तो आड़े सानमुक रखन दा यतन कीता है सादगुर पाथशार रहमत करन ए विचार साड़े जीवन दा भी हिस्सा बन जाए लेकन गुरु दी खुशी असी तांप रापत कर सकते हैं बाण आड़े सीवन दा चाहे है ना आड़े साड़े साड़े विचार यूजब दा भी घुना द आल शिंगा रहा जाए कूर दी पाल साड़े अंदरू टुट जाए तैसी सच्यार बन जाएए उस परमात्मा दे विच लिनता हासल करके सच्यारे मुनुख बन जाएए सच्यारे सिख बन जाएए आई दी विचार कर देयां अनेकां परकार देयां पुलां गलतीयां होनगियां बक्ष लेना जी गुरू दी विचार अपने जीवन दाधार बनाएए करांदे विच सैज पाठ जारी रखिए एक एक दो दो शबदी पढ़िये लेकर अर्थां सहत विचार सहत पढ़न दा यत शाल रेने कोटान कोट तनवाद है तन साथ श्री गुरू गर्ण साहब दा आप सारीयां संगतां दा जो बड़ी इकागरता देनाल विचार बैठके सरवन करते हो और भी संगतां जेडियां अजे तक गुरू दो दा नहीं पहुंचियां जाए समागम दे बारे नहीं पता उन्हानों भी बेंटी करांगे के जरूर एतवार वले दिन अद्धा पोना के अंठा करके अपना समाँ जरूर देए ताके गुरू दी विचार साथे जीवन दा हिस्सा बन जाए परवंदक वीरां दा तनवाद जिना ने एस समाँ दिता है ते सानु एस सेवा बक्षिश क की फटे